Welcome to my channel Tanu veg kitchen. दोस्तों, सर्दियों के मौसम में ताज़ी हरी भरी मेथी से बनाएंगे एक बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता जो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है और इसे बनाना भी आसान है, झटपट बन जाता है। सबसे पहले 100 ग्राम मेथी को मैंने पत्ते अच्छे अच्छे निकाल कर धोकर छलनी में निकाल कर रख दिया था, जिससे उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा और पानी को सुखा लेना है। दो घंटे पहले मेथी को धोकर पानी सुखाकर तैयार कर लें और मेथी को चाकू की सहायता से या किसी भाजी चॉपर से बारीक बारीक काट लेना है। दोस्तों, मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, रेसिपी को पूरा देखिएगा। तो आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। मेथी का नाश्ता बनाने के लिए आधा कप सूजी लिया है। सूजी अगर मोटी है तो उसको मिक्सी के ग्राइंडर में एक राउंड चला लें। एक कप छना हुआ बेसन, एक बड़े लाल टमाटर को या तो बारीक काट कर रख लें या फिर पेस्ट बनाकर इसमें मिला दें। एक चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट, कुछ कटी हुई हरी मेथी, कुछ कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच नमक। टमाटर का पेस्ट डालने से नाश्ता बनेगा बहुत ही स्वादिष्ट, टेस्टी, जो मेथी की कड़वाहट को भी कम करेगा। एक चम्मच की सहायता से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक थिक पेस्ट बना लेंगे। दोस्तों, पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें, नहीं तो लंप बन जाएंगे और उनको दूर करना फिर मुश्किल होगा। मिक्स करने पर देखेंगे पेस्ट कितना थिक है। थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाते जाएंगे और चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। क्योंकि इसमें सूजी मिलाया है इसलिए इस मिक्सचर को थोड़ी देर ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाएगी। 10 मिनट बाद चेक करेंगे मिक्सचर कितना थिक हो गया है। एक से दो चम्मच पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। मिक्सचर ऐसा होना चाहिए जैसे कि पकौड़े बनाते हैं। जब मिक्सचर आप तवे पर डालें तो उसको आसानी से फैला सकें। तो ये मिक्सचर हो गया है तैयार। अब एक फ्लैट तवा या तो नॉन स्टिक या फिर भारी तले का कोई भी फ्लैट तवा, चपटा तवा गरम करने रखेंगे। जब गरम हो जाएगा तो उसका टेम्परेचर चेक कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे, तेल की चिकनाई लगाकर तवे का तापमान चेक करेंगे। थोड़ी पानी के छींटे डालकर अगर वो चटकते हैं तब ये तवा तैयार है। अब इस तवे के बीचों बीच मिक्सचर के दो से तीन चम्मच डालकर इस तरह से स्प्रेड करेंगे। आंच को मीडियम से लो करेंगे। इस तरह से ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा रोटी के आकार का डोसा या चीला बना लेंगे। किनारे पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और चम्मच से इस तरह किनारे उठाकर चेक करेंगे। जब डोसे का कलर चेंज हो जाएगा तब इसको हल्के हाथ से उठाकर फ्लिप कर देना है। साइड चेंज करके दूसरी तरफ पलट लेना है। किसी फ्लैट चम्मच से इस तरह से दबाकर दोनों तरफ से क्रिस्पी करारा सेक लेना है। ये तैयार हो गया मेथी का डोसा या मेथी का चिल्ला, जो खाने में भी लाजवाब है और हेल्दी भी है और झटपट बन जाता है। सुबह की भागदौड़ में अगर कोई नाश्ता ना सूझे तो इस तरह से तैयार करके बैटर झटपट बना लीजिए। इस तरह पूरे बैटर के आठ से दस चीले बनकर तैयार हो जाएँगे। तीन से चार लोगों के लिए काफ़ी हैं। ये तैयार हो गया बहुत ही कुरकुरा और टेस्टी नाश्ता, जिसे सुबह खाइए, शाम खाइए या लंच में खाइए।
तो दोस्तों, एक कप बेसन और आधा कप सूजी से बना लिए हमने मेथी के डोसे। तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करिए, बहुत ही हेल्दी नाश्ता है, झटपट बनने वाला, टेस्टी, हेल्दी। अब इस डोसे के साथ खाने के लिए हरी चटनी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया है कुछ ये हरा धनिया, जिसको धोकर साफ कर लिया था, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन हरी मिर्ची, एक टमाटर। मिक्सी के चटनी जार में इन सबको डाल देना है। आधा चम्मच स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, आधा चम्मच कच्चा जीरा। जार का ढक्कन लगाकर ग्राइंड करेंगे। एक स्वादिष्ट हरे धनिए की चटनी बनकर हो जाएगी तैयार। अब इस गर्मा गर्म चीले को या डोसे को हरी चटनी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी।
दोस्तों, अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, रेसिपी को लाइक भी करिएगा, कमेंट्स करके अपने सजेशन ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो शेयर भी करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए Tanu veg kitchen. Thanks for watching.